हमारे घर के बिल्कुल सामने एक साहब अपने कनबे के समेत आबाद हो गए थे। उनकी चार लड़कियाँ और दो लड़के थे। घर का सरबरा उम्र रसीदा और रिटायरमेंट की उम्र को पहुँचने वाला था। बड़ी तीन बेटियाँ जवां साल जबकि बाकी बच्चे कम उम्र थे और स्कूल जाते थे। बड़ी लड़की का नाम दिल आरा ही था, जिसने आठवें के बाद स्कूल छोड़ दिया था। इससे बड़ा इनका बेटा आली, जो एफ़ ए पास था और सुबह वालिद के साथ काम पर चला जाता था। ये दोनों रात गए वापस आते थे। इनकी गैर मौजूदगी में इन तीनों लड़कियाँ दिल आरा, मुबीना और साहिर मकान की छत या अपने घर के बैरूनी दरवाजे से बारी बारी गली में झांकती नज़र आती थी। कुछ दिनों तक उनका यही तौर रहा तो मोहल्ले के नौजवानों को भी सनगन हो गई और चंद दिल फींक आवारा मजाज लड़के उनके मकान के सामने चक्कर लगाने लगे। लड़कियों की मागरचा सीधी सादी शरीफ खातून थी। अपनी लड़कियों को वान के इस तर्ज अमल पर टोकती ज़रूर थी, जबकि लड़कियाँ उसको खातिर में न लाते और घर के काम को भी हाथ न लगाते। सोमा बेचारी सारा वक्त काम में ही जती रहती थी। उसको तो सिर खजाने की फुर्सत न मिलती। इतने बड़े कनबे का कहाना बनाना, रत्न धोना, घर की देखभाल ऊपर से सफ़ाई सुथराई गरज तमाम काम ही इस गरीब ने अपने सिर ले रखे थे और लड़कियाँ दिन भर बेकार बैठी ओट पटांग रिसाले पढ़ती थीं। चंद दिनों में ही चर्चा होने लगा कि दिल आरा और सबीना ने मोहल्ले के दो नौजवानों से शनासाई कर ली है और अब ये घर वालों से चोरी छिपे उनसे राबते में है। उनको लड़कों ने मोबाइल फ़ोन भी दिए थे। घर वाले तो बेखबर थे, मगर लड़कों की जबानी ये बात खुली और फिर एक से दूसरे के ज़रिए तमाम महले में उनकी बातें फैलने लगीं। लड़कियों का बाप जिनको महलेदार सूफी साहब बुलाते थे, वो बेचारा सोम और सलवा का पाबंद और नहायत नेक इंसान था, दोगुनी मेहनत मशक्क़त करके कम्बे का खर्चा बामुश्किल पूरा कर पाता था। उसने खुद पर ज़िंदगी का हर ऐश ओ आराम हराम कर लिया था ताकि इसके बच्चे पढ़ लिख जाएँ और माशरे में इज़्ज़त का मकाम पाएँ। गरीब आदमी के पास सवाए इज़्ज़त के और होता भी किया है। चाचा सूफी गरीब को क्या खबर के जिस इज़्ज़त की खातिर वो इस बढ़ापे में अपनी जान गहला रहा है, इसको इसकी बेटियाँ बेदर्दी से खाक में मिलाए दे रही हैं। वो अब मोहल्ले के अवबाशों से तहफ़ों और मोबाइल फ़ोन की खातिर पेंगें बढ़ा चुकी थीं।